Hello friends, welcome to my YouTube channel S W G study with Gurucools. और आज हम पढ़ने वाले हैं अबाउट द reinforcement, उसकी टाइप्स एंड इट्स फॉर्म्स। तो आइए पढ़ते हैं without any delay what is reinforcement. तो reinforcement क्या है? जब भी हम reinforcement की बात करते हैं तो we use this term in the operant conditioning. मैंने अपने लास्ट वीडियोस में भी बताया था ऑपरेंट कंडीशनिंग क्या है। अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं सो बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए प्लीज़ ऑपरेंट कंडीशनिंग के बारे में मेरी लास्ट वीडियोस है उसको देखना ना भूलें। So reinforcement is a term which is use in the operant conditioning and it is referred to anything, कुछ भी। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि इन्फोर्समेंट मीन्स कुछ भी जो कि किसी भी एक बिहेवियर को, एटीट्यूड को या एप्टीट्यूड को इंक्रीज करता है, because, because that anything that increases the likelihood that a response will occur. मतलब कि कुछ भी, कुछ भी लाइक रिवॉर्ड और मे बी कोई भी मोटिवेशन या किसी भी तरीके का रीइंफोर्स जब मिलता है तो वो एक बिहेवियर को स्ट्रेंथन करता है और उसके चांसेस इंक्रीज करता है कि दोबारा हो, क्योंकि उसके रिस्पॉन्स से, उसके कॉन्सिक्वेंसेस से हम प्रभावित रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर बच्चों को अच्छे मार्क्स मिलते हैं तो उनके पेरेंट्स कुछ गिफ्ट देते हैं, तो it act as a motivation and a reinforcer कि वो फिर से अच्छा करें, मतलब फिर से वो बिहेवियर को रिपीट करें और फिर से अच्छे मार्क्स लाएं। तो इसको बोलते हैं reinforcement. हम reinforcement की बात करें और बी एफ स्किनर की बात ना करें ऐसा हो ही नहीं सकता, because B F Skinner he was considered as the father of this theory, जिसको कि reinforcement थ्योरी भी बोला जाता है। तो reinforcement can include anything, जैसे मैंने बताया कुछ भी जो कि एक बिहेवियर को स्ट्रेंथन करता है और इंक्रीज करता है because of any reward, event और सिचुएशन। फॉर एग्जांपल, जैसे कि क्लासरूम सेटिंग्स में, अ, जो टीचर्स हैं वो उन्हें कुछ टोकन रिवॉर्ड्स देती हैं, कैंडीज़ देते हैं छोटे बच्चों को नर्सरी केजी क्लासेस में, ताकि वो A B C D one two three अच्छे से ओरल या रिटर्न अच्छा कर रहे हैं। उनको एक्स्ट्रा प्ले टाइम दिया जाता है। मैम कहती हैं कि इस क्लास में अटेंटिवली सुन लो तो नेक्स्ट पीरियड आपका गेम्स पीरियड होगा, एंड कुछ और fun activities as a reward जो टीचर्स देती हैं for the improvement in their learning behaviour, so that तो रीइंफोर्सर क्या एक्ट हो जाता है, फन एक्टिविटी। तो इस सिचुएशन में रीइंफोर्सर क्या है, reinforcement क्या है, fun activities. So praise, praise करती है टीचर्स, तारीफ़ करती हैं। आपने सबने अनुभव किया होगा कि जो भी क्लास बच्चा फर्स्ट आता है, सेकंड थर्ड आता है, तो मैम जो है उनको स्टैंड अप करा के उनको सबसे क्लैप करवाते थे, उनको सबके सामने प्रेज करते थे। तो उससे जो है बच्चा बहुत मोटिवेटेड रहता था कि मुझे निरंतर पढ़ते रहना है और ऐसे ही है मुझे परफॉर्म करना है। तो दिस इज़ दी reinforcement. अब जो reinforcement होती है उसकी टाइप्स भी होती हैं। तो क्या होती है reinforcement की टाइप्स, चलिए पढ़ते हैं।
हम reinforcement को टू टाइप से डिवाइड कर सकते हैं। One is the primary and second is the secondary, जो हम नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे। तो प्राइमरी reinforcement क्या होता है? प्राइमरी reinforcement मतलब जो कि अनकंडीशनल होता है। अनकंडीशनल मतलब उसको सीखने की ज़रूरत नहीं होती है, वो नेचुरली हर ह्यूमन बीइंग में होता है and it does not require learning in order to work. So ये प्राइमरी reinforcement कैसे हमारे में आए, वो कैसे आए? Because of evolution. जैसे आपको पता है हम जो पहले चार मतलब अपने चारों लिम्स पे चलते थे, धीरे धीरे करके हम अपने टू लिम्स पे चलते हैं, जैसे कि जिनको आप लेग्स बोलते हो। तो ये जो है एवोल्यूशन का ही पार्ट रहा है जिससे कि प्राइमरी reinforcement हमने सीखा है। एंड ये प्राइमरी reinforcement इसलिए भी होता है because they aid in the survival of the species. मतलब ये सारी चीज़ें जो हमारे सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है, जैसे कि air, food, sleep, sex, water, ये सब जो है प्राइमरी reinforcement में आता है। अगर आपको देखो आपको फूड ना मिले तो आपकी सबसे बेसिक नीड हो जाएगी फूड। अगर आपको सांस ही नहीं आ रही है, एयर नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, तो आपका मोटिवेशन रहेगा कि ऐसी जगह पे जाऊँ जहाँ पे मुझे प्रॉपर एयर हो, एयर वेंटिलेशन हो। जैसे कि अभी कोविड में ही हुआ था, ऑक्सीजन की किल्लत थी, तब वो बेसिक रिक्वायरमेंट हो गई थी, इतनी रिक्वायरमेंट कि पूरे देश को नचा के रख दिया ऑक्सीजन ने और हमें बाहर से ऑक्सीजन मंगानी पड़ी। तो सिमिलरली यहाँ पे कहने का तात्पर्य ये है कि प्राइमरी reinforcement वो reinforcement होती है जो कि अनकंडीशनल होती है, नेचुरल होती है और हमारे सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है ये primary reinforcement. And next is the secondary reinforcement. Secondary reinforcement means ये कंडीशनड होती है। कंडीशन मीन्स लर्नड, ये हमें सीखनी पड़ती है। कैसे सीखनी पड़ती है? जब कोई भी स्टिमुलाई दैट हैव रिवॉर्डिंग, जब कोई भी ऐसा स्टिमुलस, कोई भी ऐसा इवेंट या कोई भी ऐसा हादसा ऐसा होता है जिससे हमें रिवॉर्ड मिलता है एंड उसके साथ एक और रीइंफोर्सर स्टिमुलस पेयर्ड किया जाता है। जैसे कि हम जब डॉग्स को ट्रेन करते हैं, जब आपने पैवलोव का एक्सपेरिमेंट सुना होगा, उसमें डॉग्स को क्या पहले शुरू में उसको सिर्फ खाना दिया जाता था, तब वो सलाइवेट करता था, बट धीरे उसके साथ क्या किया, जब उनको खाना देते थे मील टाइम पे, वो एक बेल बजाने लगे, तो बेल बजाने के बाद खाना दिया जाता था। तो ओवर द पीरियड क्या हुआ कि अब मेयरली बेल बजने से ही डॉग जो है सलाइवेट करने लग जाता था। तो इससे पैवलोव ने इसकी कंडीशनिंग के बारे में जाना था कि अगर हम एक स्टिमुलस को, एक जो ऑलरेडी रीइंफोर्स स्टिमुलस है उसके साथ एक और स्टिमुलाई ऐड कर देते हैं तो वो जो है secondary reinforcement का काम करता है।
मेनली अगर हम किसी भी चीज़ को प्राइमरी reinforcement के साथ कर देते हैं, प्राइमरी reinforcement यहाँ पे क्या था, यहाँ पे प्राइमरी reinforcement डॉग की थी भूख, हंगर, फूड, तो यहाँ पे उसके लिए ये प्राइमरी reinforcement था। तो ये secondary reinforcement तब आता है जब हम लर्न कर लेते हैं। जैसे डॉग ने लर्न कर लिया कि अब बेल बज रही है तो मुझे खाना मिलने वाला है, तो वो सलाइवेट हो जाता है, तो इसको बोलते हैं secondary reinforcement. Now forms, there are two forms of the reinforcement. अब फॉर्म्स में, अ, जैसे मैंने बताया two, one is positive and one is the negative. तो हम पहले positive के बारे में पढ़ लेते हैं। तो positive reinforcement मीन्स कुछ भी that is involve जो कि हम ऐड करते हैं टू इंक्रीज द रिस्पॉन्स, मतलब हम कुछ एडिशन, हम कुछ दे रहे हैं, कुछ ऐड कर रहे हैं ताकि जो रिस्पॉन्स हम चाहते हैं, जो बिहेवियर हम चाहते हैं वो इंक्रीज हो, स्ट्रेंथन हो, इम्प्रूव हो या प्रमोट हो। जैसे कि छोटे बच्चे को उसने जस्ट वन टू टेन सुनाया है, उसको हमने कैंडी दे दी, तो वो नेक्स्ट टाइम वो मोटिवेट हो जाएगा, अच्छा वन टू टेन है तो अब मैं नेक्स्ट वन टू फिफ्टीन भी सुनाऊंगा, नेक्स्ट वन टू ट्वेंटी भी सुनाऊंगा। तो ऐसे जो है बच्चा जो है, this is called the positive reinforcement, जिससे कि हमने कुछ दिया है एंड कुछ ऐड किया है जिससे कि वो मोटिवेट हुआ है। Another example you can take कि बच्चे ने अपना रूम क्लीन किया है, टॉयज अच्छे से संभाल के रखे हुए हैं, तब आप उसे गिफ्ट दे दो, उसका फेवरेट टॉय दे दो, उसकी फेवरेट डॉल दे दो या उसकी फेवरेट टॉय कार दे दो, कुछ भी। And for the adults like जो वर्किंग है, अगर मैनेजर ने जो टारगेट दिया था उनको सेल्स कोटा में अचीव करने के लिए ओवर अ मंथ, तो वो अचीव कर लेते हैं, तो मैनेजर उनको बोनस देता है, पे, पे चेक देता है, सैलरी इंक्रीज कर देता है। तो नेक्स्ट टाइम आप, मतलब इट्स वेरी नेचुरल कि नेक्स्ट टाइम आप और हार्ड वर्क करोगे, नेक्स्ट मंथ के सेल्स कोटा को मीट करोगे। सो that यहाँ पे क्या हो गया, positive reinforcement, पे चेक और, और अ कैंडी। तो anything which is being added to increase the response is called the positive reinforcement. तो next is the negative reinforcement. जब हम negative reinforcement की बात करते हैं तो दिमाग में एक चीज़ आती है कि negative और हम रीइंफोर्स कैसे करेगा। तो यहाँ पे negative का जस्ट मतलब ये है कि कुछ चीज़ हम हटाते हैं, like we remove something in order to increase the response. जैसे कि cancelling a quiz if students have done their homework for, for one week nicely. अगर स्टूडेंट्स ने, सारे बच्चों ने, मैम अनाउंस कर देती है, अगर सारे बच्चे अच्छे से टाइम पे होमवर्क करेंगे तो मैं आपका नेक्स्ट वीक का टेस्ट या क्विज़ कैंसिल कर दूंगी। तो यहाँ पे क्विज़ कैंसिल किया गया है।